क्या आप भी एक अच्छा 5G phone लेने के बारे में सोच रहे हैं, लेकिन समझ नहीं आ रहा क्या ओप्पो का 5G phone लिया जाए या वीवो का? तो आप सही जगह हैं। मैं इस वीडियो में लेके आ चुका हूँ OPPO A79 5G और Vivo Y56 5G phone. और मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा और हमें ये फ़ोन कहाँ से लेना चाहिए, या ऑनलाइन लेना चाहिए या ऑफलाइन स्टोर्स पर। तो इसीलिए वीडियो के साथ अंत तक ज़रूर बने रहें। तो चलिए हमारी वीडियो की शुरुआत सबसे पहले वीवो के फ़ोन से चालू करते हैं। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस की। इस फ़ोन का प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर 19,000 देखने को मिलेगा। अगर हम इस फ़ोन को ऑफलाइन स्टोर्स पर ट्राई करें तो ये फ़ोन हमें आसानी से 18,500 में देखने को मिल सकता है। इसलिए हमें कोई भी नया फ़ोन लेने से पहले ऑफलाइन स्टोर्स पर ज़रूर ट्राई कर लेना चाहिए। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के कलर्स की। तो इस फ़ोन में हमें दो कलर्स देखने को मिलेंगे, पहला ऑरेंज कलर और दूसरा ब्लैक कलर। इस फ़ोन के साथ हमें हमारा कवर केस, अडोप्टर और C type USB port cable देखने को मिलेंगी और साथ में कुछ मैनुअल गाइड्स देखने को मिलते हैं। इस फ़ोन में हमें 18 वोल्ट का अडोप्टर देखने को मिलता है। इस फ़ोन में हमें eight G B RAM and one twenty G B internal storage देखने को मिलेगी। तो चलिए इन सबको साइड में रखकर बढ़ते हैं हमारे फ़ोन की ओर। इस फ़ोन में हमें glass front, plastic frame and plastic back देखने को मिलेगी। बैक में हमें डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलेगी। डिज़ाइन वाइज तो फ़ोन काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। इस फ़ोन का कलर भी काफ़ी यूनिक है। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के वेट की। तो इस फ़ोन का वेट 184 ग्राम्स है। इस फ़ोन में हमें 8.2 mm की थिकनेस देखने को मिलेगी। इस फ़ोन में हमें हाइब्रिड सिम स्लॉट देखने को मिलेगा। इस फ़ोन की डिस्प्ले की बात करें तो इस फ़ोन में हमें IPS LCD display देखने को मिलेगी। इस फ़ोन में हमें 6.5 इंचेस की स्क्रीन देखने को मिलती है। इस फ़ोन में हमें 84% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगा। इस फ़ोन की डिस्प्ले हमें 401 ppi density का रेजोल्यूशन देती है। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोसेसर की। तो इस फ़ोन में हमें MediaTek Dimensity 700 प्रोसेसर देखने को मिलेगा, जो कि हमारी गेमिंग परफॉर्मेंस को काफ़ी इन्हेंस कर देता है। ये फ़ोन हमारा एंड्रॉयड 13 पर वर्क करता है। ये फ़ोन हमारा IP4 वाटर और IP5 डस्ट रेसिस्टेंट भी है। इस फ़ोन में हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। तो चलिए दोस्तों अब बढ़ते हैं बिना किसी देरी के इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की ओर। इस फ़ोन में हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जो कि हमारा 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा कैमरा हमें 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलेगा with 2.4 aperture rate. Selfie camera की बात करें तो इस फ़ोन में हमें 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और कैमरा फीचर्स की बात करें तो इस फ़ोन में हमें LED flash mode, HDR पैनोरमा स्लो मोशन मोड भी देखने को मिलेगा। ये फ़ोन हमारा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है। इस फ़ोन में हमें 5000 हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ओवरऑल इस फ़ोन की परफॉर्मेंस की बात करें तो इस फ़ोन में हमें एक अच्छा प्रोसेसर, अच्छी लुक्स, अच्छी बैटरी और अच्छा कैमरा देखने को मिलता है। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे दूसरे फ़ोन की ओर, जो कि हमारा Oppo A79 5G phone है। चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस फ़ोन के प्राइस की। इस फ़ोन का प्राइस हमें ऑनलाइन स्टोर्स पर ट्वेंटी थाउजेंड देखने को मिलेगा। अगर हम इस फ़ोन का प्राइस ऑफलाइन स्टोर्स पर ट्राई करें तो ये फ़ोन हमें आसानी से नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में देखने को मिल सकता है। चलिए बात करते हैं इस फ़ोन के कलर्स की। तो इस फ़ोन में हमें दो कलर्स देखने को मिलेंगी, पहला ग्लोइंग ग्रीन कलर और दूसरा मिस्ट्री ब्लैक कलर देखने को मिलेगा। इस फ़ोन के साथ हमें तैंतीस वोल्ट का सुपर वूक चार्जर देखने को मिलेगा और उसके साथ हमें U S B C port cable देखने को मिलेगी। इस फ़ोन में हमें eight G B RAM and one twenty eight G B internal storage देखने को मिलेगी। और इस फ़ोन के साथ हमें हमारा cover case, SIM ejector tool kit और कुछ मैनुअल गाइड्स देखने को मिलेंगी। तो चलिए इन सबको साइड में रखकर बढ़ते हैं हमारे फ़ोन की ओर। इस फ़ोन की बैक में हमें शाइनिंग ग्लास बॉडी देखने को मिलती है। बैक में हमें डुअल कैमरा सेटअप के साथ एक फ्लैश लाइट देखने को मिलती है। लुक वाइज तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा लग रहा है। इस फ़ोन के वेट की बात करें तो इस फ़ोन का वेट 193 ग्राम्स है। इस फ़ोन में हमें 8 एम एम की थिकनेस देखने को मिलेगी। इस फ़ोन में हमें dual SIM plus SD card slot भी देखने को मिलेगा। ये फ़ोन हमारा I P four splash resistant भी है। इस फ़ोन में हमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है। इस फ़ोन में भी हमें I P S L C D display देखने को मिलेगी विद 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। इस फ़ोन में हमें काफ़ी बिग स्क्रीन देखने को मिलती है जो कि हमारी 6.7 इंचज़ की है। इस फ़ोन में हमें 86 percent screen to body ratio देखने को मिलेगा। इस फ़ोन के डिस्प्ले हमें 392 पीपीआई डेंसिटी का रेजोल्यूशन देती है। इस फ़ोन के प्रोसेसर की बात करें तो इस फ़ोन में हमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 6020 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इस फ़ोन में हमें eight G B virtual RAM extend memory भी देखने को मिलेगी। ये फ़ोन हमारा एंड्रॉयड 13 पर वर्क करता है। तो चलिए बिना किसी देरी की बढ़ते हैं इस फ़ोन के कैमरा फीचर्स की ओर। इस फ़ोन में हमें डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा जो कि हमारा 50 मेगापिक्सल का main camera with 1.8 aperture rate है। दूसरा कैमरा हमें 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा देखने को मिलेगा with 2.4 aperture rate. Selfie camera की बात करें तो इस फ़ोन में हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा विद 2.0 अपर्चर रेट। इस फ़ोन में हमें LED flash mode, HDR, panorama mode भी देखने को मिलेगा। ये फ़ोन हमारा 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट करता है।
इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलेगी, जो कि हमारा फ़ोन को थर्टी मिनट्स में फिफ्टी वन परसेंट चार्ज कर देता है। इस फ़ोन में हमें स्टीरियो स्पीकर्स भी देखने को मिलते हैं। चलिए ओवरऑल इस फ़ोन की बात करें तो इस फ़ोन में हमें एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है, अच्छी डिस्प्ले, अच्छा कैमरा देखने को मिलता है, फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है और अच्छी लुक्स देखने को मिलती है। चलिए अब बात करते हैं इन दोनों फ़ोनों में से कौन सा फ़ोन बेस्ट रहेगा। ओप्पो का फ़ोन न्यूली लॉन्च है एज़ कंपेयर टू वीवो। एक तो ओप्पो के फ़ोन में हमें फास्ट चार्जिंग भी देखने को मिलती है, एक तो हमें एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है as compare to Vivo Y fifty six. तीसरा और आखिरी, जैसा कि आपने देखा भी कि कैमरा परफॉर्मेंस ओप्पो के फ़ोन की ज़्यादा अच्छी है as compare to Vivo. Looks wise तो दोनों फ़ोन ही बेस्ट हैं। तो दोस्तों I suggest हमें ओप्पो का फ़ोन ही लेना चाहिए। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो make sure like the video and subscribe the channel.